वंदे मातरम किसान साथियों, मैं हूं रवि, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Farmotech. मैं आज एक ऐसे विषय को लेकर के आया हूं जो एक समस्या को ख़त्म करने के लिए स्वयं में एक समस्या के रूप में किसानों के समक्ष खड़ा हुआ है। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं तारबंदी अर्थात वायर फेंसिंग की, जो कि हमारी फसल को आवारा एवं जंगली जानवरों से बचाने में हमारी मदद करते हैं। परंतु एक विषय और है इसमें, वो है इसकी लागत। असल में यही लागत ही किसान के लिए एक और समस्या लेकर के आती है। किसान साथियों, जब मैंने अपने खेतों में तारबंदी कराने का फैसला किया तो बाकी लोगों की तरह मैंने भी बहुत सारे लोगों को पूछा, मार्केट में देखा कौन सा पिलर लें, कौन सा वायर लें और किस कंपनी का लें, सस्ता वाला लें या महंगा वाला लें, कौन सा अच्छा रहेगा, कौन सा बढ़िया निकलेगा, वगैरह वगैरह बहुत सारे चीज़ें मेरे दिमाग में आई। फिर मैंने फाइनली इस पे लगने वाली जो लागत है उसको ध्यान में रखा। दूसरी बात, इसमें कितने दिनों तक ये चलेगा, क्या इसका टिकाऊपन है, उसको आधार मान करके फिर मैंने सिलेक्शन किया। किसान साथियों, आपका समय बर्बाद ना करते हुए मैं आपको तारबंदी के चार बिंदु हैं जिन्हें मैं उनको आपके समक्ष रखना चाहूँगा। पहला है इसकी उपलब्धता, दूसरा है इसकी उपयोगिता, तीसरी लागत कितनी आएगी, फिर हम इसका सही चुनाव कर सकते हैं। तो आप भी जब भी तारबंदी कराएं तो इन चार बिंदुओं का ज़रूर ध्यान में रखें। किसान साथियों, बाज़ार में कई तरीके के वायर उपलब्ध हैं, परंतु चलन में अगर देखा जाए तो दो ही प्रकार के वायर मार्केट में आसानी से मिलते भी हैं और चलते भी हैं। पहला तो एक आपने देखा होगा चेन लिंक, जिसमें जाली सी बनी होती है, जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं। दूसरा Katila tar, ये सबने सुना है और 90% अगर देखा जाए तो किसान भाई कटीले तार का ही उपयोग अपने खेतों में करते हैं। एक और वायर आप देखेंगे अगर मार्केट में, हो सकता है आपके यहाँ पर मिले बाज़ार में, उसका नाम है क्लच वायर। परंतु ये आसानी से ना उपलब्ध होने की वजह से किसान भाई इसको लगाते भी नहीं हैं और उनको पता भी नहीं है कि ये इसको कैसे लगाया जाएगा और उसको लगाने में भी कई सारी चुनौतियां हैं। तो आ, हम इसलिए इस क्लच वायर को ना लेते हुए केवल दो ही वायर के बारे में बात करेंगे, कटीले तार और चैन लिंक वाला जो तार है उसके बारे में। चैन लिंक की जहाँ तक की बात है, ये वायर फेंसिंग का एक बहुत अधिक खर्चीला और यह मध्यम और लघु अगर किसान जो हैं उनके लिए अगर देखा जाए तो बिल्कुल भी अनुसार ही उपयोगी नहीं है, क्योंकि इसमें आने वाली जो लागत है उसको उठा पाना और एक हर एक आम किसान के बस की बात नहीं है।
इसका उपयोग बड़े किसान या व्यावसायिक कार्यों में जो लोग इन्वॉल्व हैं, व्यावसायिक कार्यों में जिनको फेंसिंग करानी है, है ना, वो लोग इसको लगवा सकते हैं, पर आम किसान के बस की बात इसको लगवाना नहीं है, तो मैं इसके लिए बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा। तो बात करते हैं कटीले तारों की। Katila tar दो प्रकार का बाज़ार में उपलब्ध है। पहला एक लोकल तार, दूसरा है कम्पनी वाला तार। लोकल तार, लोकल तार का जो 28 किलो का बंडल है वो छः, उसमें लगभग 650 फुट तार निकलता है। अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से अगर बाज़ार मूल्य इसका देखें तो बाईस सौ चालीस रुपये का लोकल तार एक बंडल मिलेगा। तो इस हिसाब से देखा जाए एक फुट तार का मूल्य तीन रुपये पैंतालीस पैसे हो गया। अब अगर हम बात करें कंपनी के तार की, तो कंपनी का तार एक बंडल 26 किलोग्राम का आता है और इसमें 1000 फुट तार निकलता है। बाज़ार मूल्य एक सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम से अगर देखें तो इकतीस सौ बीस रुपये का ये बंडल पड़ेगा आपको, और एक फुट तार का मूल्य देखें तो तीन रुपये बारह पैसे आएगा। बात ये हुई कि कंपनी का तार लोकल वाले तार से ज़्यादा सस्ता है, अगर प्रति फुट अगर आप निकालेंगे इसकी एवरेज तो। कंपनी का तार लेने में ज़्यादा फ़ायदा है। मैं तो यही कहूँगा आपसे कि कंपनी का आप तार लें। कंपनी का तार लेने में सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो इसकी एक समान मोटाई है। ये अगर दो एम एम का आप लेते हैं तो दो एम एम की मोटाई समान रूप से पूरे बंडल में निकलेगी, एक बात। दूसरी बात क्या है कि ओरिजिनल जीआई की कोटिंग होती है इसमें, तो ज़्यादा समय तक जंग नहीं लगती है। और ये जो तार आप देख रहे हैं, मैंने एक साल पहले अपने खेतों में लगवाया था और अभी भी इसकी चमक वैसे की वैसी है, कोई जंग नहीं लगी, तार बढ़िया दिख रहा है आपको। तीसरी बात, कंपनी के तारों में जो ये नुकीलापन आप देख रहे हैं, ये नुकीलापन लोकल वाले तारों की अपेक्षाकृत ज़्यादा होता है, तो घुसपैठ को रोकने में ये ज़्यादा मदद करते हैं। चौथी चीज़, ये जो वायर मैंने इस्तेमाल किया है ये टाटा का वायर है। टाटा का वायर टाटा वायरॉन के नाम से आता है और ये मार्केट में आसानी से उपलब्ध भी है। मैं तो यही कहूँगा आपसे कि आप कंपनी का ही तार लें और ये लोकल वाले से आपको सस्ता पड़ेगा, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। किसान साथियों, तार के बाद अब हम बात करते हैं खंभे की। लकड़ी का भी इस्तेमाल होता है, सीमेंट के पिलर भी लगते हैं और जीआई के एंगल भी किसान अपनी सुविधानुसार इसमें लगाते हैं। लकड़ी तो बहुत जल्दी ख़राब होती है, आप सबको पता है, तो मैं इसकी बात नहीं करूंगा और मैं समझता हूं इसको लगाना उचित भी नहीं है। दूसरी अगर हम बात करें जीआई एंगल की, तो अगर हम नया लेने जाएंगे तो जीआई एंगल हमें निश्चित तौर पर काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ेगा। तो अगर हमें इसके उसमें पुराना अगर मिल जाता है स्क्रैप में, तो वो वो जीआई एंगल हमें ले लेना चाहिए।
एक जीआई एंगल लगभग सात किलोग्राम का सात फुट का आपको पड़ेगा और इसकी बाज़ार मूल्य देखें अगर स्क्रैप की तो पचपन रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से इसका कुल मूल्य हो गया तीन सौ पचासी रुपये। अब इसमें वायर बांधने के लिए आपको छेद कराने की आवश्यकता पड़ेगी। मैं ये मान के चलूँ कि अगर पाँच रुपये प्रति छेद के हिसाब से पच्चीस रुपये आपको उसमें लागत आएगी और टीमेंट और कंक्रीट जो इसको लगाने के लिए खेत में चाहिए वो चालीस रुपये, कुल मिलाकर के लगभग साढ़े चार सौ रुपये का इसमें आपको एक एंगल पड़े। मजबूती के हिसाब से अगर बात करूं तो ये सबसे अच्छा विकल्प है, परंतु कुछ बातें मैं आपसे ज़रूर कहूँगा कि खेत पर जो लोग रहते नहीं हैं वहाँ से इसके काट कर चोरी होने का सबसे ज़्यादा खतरा है। प्राइमरी जो लागत है वो बहुत ज़्यादा है। हाँ, दस साल बाद भी आप अगर बेचने जाएंगे इसको तो इतनी ही कीमत पर ये बिक जाएगा, चूँकि आपने स्क्रैप ही लिया है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत अच्छा विकल्प है। फिर भी आप सोच रहे होंगे कि मैंने इतने सारे फ़ायदे होने के बाद भी सीमेंट के पिलर क्यों लिए। सीमेंट के एक पिलर जो कि सात फुट का है उसका बाज़ार मूल्य दो सौ दस रुपये है। देखा जाए तो ये लगभग एंगल से हमें आधी कीमत पर मिल जाता है। इसको और इसको लगाने के लिए किसी भी तरह की आरसीसी का प्रयोग नहीं करना पड़ा। सीधे मैंने आगर मशीन से छः इंच चौड़ा और दो फीट गहरा गड्ढा किया और सीधे मिट्टी में इसको गाड़ दिया। तो मात्र दो सौ दस रुपये में मैंने पिलर एक तैयार किया। एक व्यावसायिक कैलकुलेशन मैं बताता हूँ आपको, हो सकता है वो आपके काम आए, जिस आधार पर मैंने सीमेंट के पिलर लगाए। जो एंगल था, एंगल लगभग अगर आप देखें तो सीमेंट से लगभग दो सवा दो गुना पड़ रहा है मुझे। तो पहली बार ही मुझे लगभग दो से ढाई गुना कीमत लगानी पड़ती। हर एक किसान इतना सक्षम नहीं होता है कि वो पहले शुरुआती दौर में ही इतना ज़्यादा अमाउंट लगा दे। तो कुल मिलाकर के मेरे यहाँ पर खेत में दो सौ पिलर चाहिए थे मुझे, साढ़े चार सौ के हिसाब से अगर देखें तो मुझे एंगल पे अगर मैं जाता तो लगभग नब्बे हज़ार रुपये खर्च करने पड़ते। लेकिन अगर जीआई एंगल के अलावा अगर मैं सीमेंट के पिलर पे गया तो सीमेंट का पिलर जो है वो मुझे मात्र दो सौ दस रुपये के हिसाब से बयालीस हज़ार रुपये में ही दो सौ पिलर मुझे मिल गए। तो आप अगर समझ सकते हैं कि लगभग आधी कीमत में मैंने ये चीज़ कर ली, तो मुझे ज़्यादा पैसे खर्च करने नहीं पड़े। अब बात आई कि फिर अगर इसमें अगर ड्यूरेबिलिटी की बात करूं कि कितने दिन चले गए, तो मैंने वो भी कैलकुलेशन किया है कि अगर ये प्लग जल्दी जल्दी ख़राब होंगे, मैंने ये भी मान लिया कि जल्दी जल्दी ख़राब भी होंगे, तो जो मैंने चालीस हज़ार रुपये लगभग अभी बचाए हैं, मैंने इन्हीं को फिक्स डिपॉजिट कर दिया है और इससे जो साल भर में जो ब्याज आएगा, मैं मान के चलता हूँ कि चार पाँच खंभे हर साल टूटेंगे, हर साल मुझे नए खंभे लगाने पड़ेंगे, तो जो ब्याज का पैसा आएगा उन चालीस हज़ार रुपये से मैं उसका इसका इसको लगाता रहूँगा और हर साल खंभे मेरे ये चलते रहेंगे और ये निरंतर चलता रहेगा, क्योंकि लगातार मुझे ब्याज के पैसे आएंगे और लगातार खंभे टूटेंगे भी, मैं उन्हीं से इसको बदलता रहूँगा। तो मैंने ये कैलकुलेशन लगाया और भी हमेशा ही खंभे लगे रहेंगे। तो इस आधार पर मैंने सीमेंट का के पिलर का चयन किया और मुझे लगता है कि मेरा डिसीजन एकदम सही है। अब मुझे ना तो इसके काट कर चोरी होने का ख़तरा है, ना ही इसमें किसी प्रकार का जो है जंग लगने की संभावना है, ना ही इसको बार बार मुझे मेंटेनेंस करने की ज़रूरत पड़ रही कि भाई पेंट करना है या है ना, और इसमें जंग देखो कहीं तो लगी है, कोई पिलर टेढ़ा तो नहीं हो गया, कुछ भी। मुझे तो सीधे अगर कोई पिलर में दिक्कत लगेगी, मैं पाँच छः पिलर टूटेंगे मेरे, तो मैं उनको हर बार उनको बदलता रहूँगा। तो इस आधार पर मैंने ये आ, सीमेंट वाले पिलर का चयन किया। मैं आशा करता हूँ कि मेरी बात आप तक पहुँच गई होगी और आप समझ गए होंगे कि मैंने सीमेंट के पिलर और ये कंपनी के वायर को क्यों चुना। मैं ये नहीं कहता कि आप भी यही करें, पर सोचें ज़रूर, अपनी आवश्यकता अनुसार ही पैसे खर्च करें और जैसी आपकी ज़रूरत हो उसी कॉम्बिनेशन को आप चुनें। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये आपका अपना चैनल है, आप अभी तक साथ में रहे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका आभार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।